अगर आप Tarot में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी सवाल आपके मन में है, कोई भी डाउट आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैं आपको कहूँगी व्हाट्सएप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि फ़ोन कॉल्स एट टाइम्स मिस हो जाते हैं, लेकिन जब आप व्हाट्सएप करते हैं तो ज़रूर आपको जवाब मिलता है। और अगर आप Tarot Occult में बहुत इंटरेस्टेड हैं, अभी सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें Tarot, Occult इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। इन दोनों का ही लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 29 अप्रैल से लेकर 5 मई तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स। और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो जो फिगर है वो खड़ी हुई हैं और इनका पोज भी ऐसे है जैसे कि किसी चीज़ के बारे में सोच रही हैं। इनके सामने बहुत सारा एक पैसों का ढेर है। तो देखिए ये कार्ड कहीं अगर हम एक दो वर्ड्स में बताएं तो ओवर थिंक, ओवर थिंकिंग नहीं, थिंकिंग की बात करता है, फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन को डिसाइड करने की बात करता है, कहीं you know कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेने की बात करता है। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। और हो सकता है कि इसी से ही रिलेटेड आप सेल्फ एनालिसिस कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम पीछे मुड़कर देखते हैं, भाई हमने क्या किया था जिससे हमें एक पॉजिटिव रिजल्ट मिला था, क्या किया था जिससे हम परेशान हुए थे, और उसी के ही बेसिस पर हम future course of action decide करना चाहते हैं या हमारे मन में एक सोच होती है। तो इस तरीके की एनर्जीज हैं जहाँ पे कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप क्रॉस रोड्स पे खड़े हुए हैं और यहाँ से अब कहाँ आप जाएं, क्या डायरेक्शन लें, क्या you know आप टर्न लें, उसके बारे में आप सोच रहे हैं। तो बहुत कुछ एक्टिव एनर्जीज इस वीक नहीं दिख रही हैं, बहुत आप किसी चीज़ में इन्वॉल्व होते हुए नहीं दिख रहे हैं, बहुत किसी चीज़ में पार्टिसिपेट होते हुए नहीं दिख रहे हैं, पॉज लेते हुए दिख रहे हैं, एक सोच रहती हुई दिख रही है, एक प्लानिंग रहती हुई दिख रही है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। तो देखिए यहाँ पर भी एक सोच रहती हुई दिख रही है, लेकिन अगर आप दोनों कार्ड्स को देख पा रहे हैं तो आपको खुद ही समझ में आ रहा होगा कि ज़मीन आसमान का अंतर है। और ये कार्ड you know बहुत एक नेगेटिव सी एनर्जी डिपिक्ट कर रहा है। ये कार्ड कहता है कि आप, फिर से मैं कहूँगी, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, और ओवर थिंकिंग और नेगेटिव थिंकिंग कहीं बहुत ही जुड़ी हुई आपस में बहनें हैं, ट्विन सिस्टर्स हैं, जो कि एक दूसरे से जुदा ही नहीं होती हैं। जैसे ही हम ओवर थिंकिंग करते हैं, नेगेटिव थॉट्स अपने आप आ जाते हैं। और फिर से कहूँगी, नेगेटिव थॉट्स और हैप्पीनेस आपस में कोई कनेक्शन नहीं है, बहुत दूर दूर रहते हैं। तो जाहिर सी बात है, अगर आप ओवर थिंकिंग करेंगे, नेगेटिव थॉट्स आएंगे तो खुश तो रहेंगे नहीं। तो इस वीक को अगर आप बेहतर करना चाहते हैं, आपने सिर्फ एक चीज़ करनी है, अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करना है। जैसे ही आपको लगे नेगेटिव थॉट आ रहा है, आपने तुरंत उसको पॉजिटिव थॉट के साथ रिप्लेस करना है, या फिर आप ऐसा भी कह सकते हैं रिकॉल कैंसिल डिलीट, यानी कि वो थॉट यूनिवर्स में जाए और मैनिफेस्ट हो उससे पहले ही आप उसको रिकॉल कर लेंगे, फिर कैंसिल करेंगे, फिर डिलीट कर देंगे। तो देखिए इस तरीके की एनर्जीज रखते हैं, ये वीक ठीक ठाक रहेगा। लेकिन थोड़ा सा भी अगर आप नेगेटिव थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग भी मैं नहीं कहूँगी, ओवर थिंकिंग में चले गए तो फिर आप बहुत परेशान होंगे। हो सकता है कि कुछ Aries को रात को अच्छे से नींद भी ना आए और बिना बात के कोई भी चीज़ आपके माइंड में स्टक हो सकती है, जिसकी वजह से स्ट्रेस, टेंशन, एंजाइटी भी क्रिएट हो सकती है। तो नटशेल में फिर से मैं कहूँगी, आप ओवर थिंकिंग ना करें। आप प्रोफेशनल फ्रंट में थिंकिंग कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हमें सोचना चाहिए, समझना चाहिए आगे बढ़ने से पहले, लेकिन हमें ओवर थिंकिंग बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि over thinking is the root cause for all the stress, all the tension, all the anxiety. तो इसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए द रिसेप्टिव का कार्ड है, और देखिए रिसेप्टिव का कार्ड कहीं पैसिव एनर्जीज की बात करता है। तो ये कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि इस वीक बहुत ज़्यादा आप एक्टिवली किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व ना हो, या फिर अपनी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव्स ना लें। इस वीक आप रिसेप्टिव वाली एनर्जीज में रहें, यानी कि रिसीविंग वाली एनर्जीज में रहें। अब देखिए यहाँ पर इस कार्ड का सबके लिए डिफरेंट मीनिंग्स रहेंगे, लेकिन रिसीविंग का एक एक मीनिंग ये भी होता है कि you know कितनी बारी हम देते रहते हैं, वी आर ऑलवेज गिवर्स या फिर वी ट्राई टू गिव, और लेने में हम हेजिटेट करते हैं। तो इस वीक आपने गिव नहीं करना है, आपने रिसीव करना है, आपने लेने वाली एनर्जीज में रहना है, या फिर इन्हीं एनर्जीज में एक बैलेंस मेंटेन करना है। और दूसरा मीनिंग मैंने आपको बता दिया, बहुत एक्टिवली किसी चीज़ में आपने खुद को इन्वॉल्व नहीं करना है, बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स आपने किसी भी चीज़ में नहीं लेने हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Aries साइन का कार्ड है, और इस कार्ड के हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the empress. Empress का कार्ड Tarot में अबंडेंस को रिप्रेजेंट करता है, प्रॉस्पेरिटी को रिप्रेजेंट करता है, पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट की भी बात करता है। तो इस वीक सबसे पहली चीज़, पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे और आप रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, तो पॉजिटिव रिजल्ट, पॉजिटिव आउटकम आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और दूसरी बात, ये कार्ड कंफर्ट लग्जरी को भी रिप्रेजेंट करता है। तो कहीं you know बहुत कंफर्टेबल होके आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं, या फिर प्रोफेशनल फ्रंट में अगर पीछे किसी भी तरीके का डिस्कम्फर्ट था, आप थोड़ा सा परेशान हो रहे थे, तो इस वीक एक कंफर्ट आता हुआ दिख रहा है, स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आती हुई दिख रही है। आप थोड़ा सा यहाँ पर काफ़ी रिलैक्स चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि एम्प्रेस फेमिनिन एनर्जीज को रिप्रेजेंट करती हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल या फिर कोई मेल भी हो सकते हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं, उनकी तरफ से एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रह रही हैं। ओवरऑल के लिए आप बहुत इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं जो भी काम आप कर रहे हैं। फिर से कहूँगी, मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कहीं पर्सनल फ्रंट में आप थोड़ा सा स्ट्रिक्ट होते हुए दिख रहे हैं या फिर पीछे बहुत केयर फ्री थे, बहुत हैपहैजर्ड मैनर में चीज़ें रह रही थी, तो इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई थोड़ा सा ऑर्गेनाइज तरीके से चलें, थोड़ा सा सिस्टमैटिक तरीके से चलें और कहीं you know एक डिसिप्लिन लाने पे फोकस आपका रहता हुआ दिख रहा है। पीछे अगर किसी भी चीज़ को लेकर कंफ्यूज हो रहे थे तो बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं या फिर बहुत ज़बरदस्त क्लैरिटी आ रही है। और कहीं पर्सनल फ्रंट में कोई मेल या फिर कोई इंसान जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं उनकी तरफ से सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रह सकती हैं। और इस वीक अगर किंग ऑफ सोर्ड्स वाली एनर्जीज Taurus आपके लिए हैं तो इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रह, रहते हुए दिख रहे हैं। आप कहीं बहुत ज़्यादा माइंड से, बहुत ज़्यादा लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, या कोई इस तरीके के इंसान हैं आपके पर्सनल फ्रंट में जिसके साथ आपकी बहुत इंटरेक्शंस हो रही हैं, काफ़ी बातचीत हो रही है। और देखिए कहीं किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड गवर्नमेंट को भी रिप्रेजेंट करता है, कहीं you know surgeon या फिर डॉक्टर्स के अगर उसमें हम देखें तो सर्जन को रिप्रेजेंट करता है और पॉलिटिक्स को रिप्रेजेंट करता है, अथॉरिटेटिव फिगर को भी रिप्रेजेंट करता है। तो इनमें से किसी भी इंसान के साथ आपकी इंटरेक्शन, बातचीत हो सकती है, आप कनेक्ट करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए इनर ट्रुथ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप अपनी इनर वॉइस को ज़्यादा सुन रहे हैं और अगर ऐसा नहीं है तो कहीं you know इस कार्ड की गाइडेंस है कि अपने अंतर्मन की आवाज़ को आप ना इग्नोर करें, जो एक इनर वॉइस बहुत धीमी आवाज़ में हमें हमेशा गाइड करती रहती है, हमें हमेशा वार्न करती रहती है, हमें हमेशा कॉशियस करती रहती है, उसको आप ज़रूर सुनें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशन फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। सबसे पहली चीज़ देखिए पेंटिकल्स का कार्ड है। पेंटिकल्स Tarot में कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसी से ही रिलेटेड कहीं you know चीज़ें काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली मनी, पैसे से रिलेटेड एक गेन, एक फ़ायदा आपको हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आपकी रुकी हुई पेमेंट आपको मिल रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि अगर आपको लोन चाहिए था, यानी कि किसी से उधारी चाहिए थी पैसे की, वो आपको मिलता हुआ दिख रहा है। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा। ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए नटशेल में ये कार्ड कहता है या तो पैसा आपके पास आ रहा है या फिर पैसे से रिलेटेड जो एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आती है वो आप महसूस कर रहे हैं, या फिर कैसे जो भी आपका फाइनेंसेस, मनी से रिलेटेड गोल है आप उसको अचीव करें, आप उसके बारे में सोच रहे हैं, कैसे फाइनेंसेस से रिलेटेड जो भी स्टेबिलिटी रहती है उसको आप अचीव करें, उसके बारे में आप सोच रहे हैं। तो मनी, पैसा, फाइनेंसेस या तो आपको मिल रहे हैं या फिर आप इनके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो कोई फीमेल या फिर इंसान जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं उनकी तरफ से सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और कहीं देखिए प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से ये सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड ये एक contribution, contribution is actually not the right word, support, help रहती हुई दिख रही है। और ओवरऑल के लिए देखिए प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एम्परर का कार्ड है। और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है पावर, पोजीशन, अथॉरिटी। या तो आप चाह रहे हैं या फिर आपको मिल रही है या फिर कोई अथॉरिटेटिव फिगर हैं उनसे अगर आप कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो आपका कनेक्शन हो रहा है, यानी कि आप कनेक्ट कर पा रहे हैं, आपकी बातचीत हो रही है, या फिर जनरली you know आप किसी ऐसे एक अथॉरिटेटिव फिगर से मिल रहे हैं जो कि किसी लेवल पे आपको हेल्प भी कर रहे हैं, सपोर्ट भी कर रहे हैं। या फिर देखिए घर के भी बड़े होते हैं, जैसे ग्रैंड पेरेंट हो गए, या फिर अगर आपके फादर भी हैं जो काफ़ी अथॉरिटेटिव हैं, बहुत मैच्योर हैं, प्रोटेक्टिव भी हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन बात हो रही है।
और अगर कोई इस तरीके का इंसान नहीं है तो ये एम्परर वाली एनर्जीज जेमिनीज आपकी रह सकती हैं, जहाँ पे बहुत सिस्टमेटिक होके, बहुत ऑर्गेनाइज होके आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं, एक डिसिप्लिन लाना चाह रहे हैं। इनफैक्ट चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए, वो आप लेते हुए दिख रहे हैं। तो इस वीक देखिए एक एक्टिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। फिर से कहूँगी, जो भी आप चाहते हैं उसके लिए जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है आप ले रहे हैं। इस वीक आप चुपचाप नहीं बैठे रहेंगे, आप सोचते नहीं रहेंगे, आप सल्क नहीं करेंगे। इस वीक you know आप आगे बढ़ के चीज़ों को करने में बिलीव करेंगे या फिर ऐसी आपकी एनर्जीज रहेंगी। और देखिए कहीं आपको एक पॉजिटिव आउटकम भी मिलेगा और बहुत हिसाब से, बहुत तरीके से आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट रह रही है, या फिर आपको अपने सराउंडिंग से, जो भी लोग आपके आसपास हैं स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में, उनसे काफ़ी रिस्पेक्ट मिलती हुई दिख रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डार्कनिंग ऑफ the light का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि ओवर कॉन्फिडेंट किसी भी चीज़ को लेकर इस वीक आप ना हो, थोड़े से कॉशियस रहें, थोड़े से कॉन्शियस रहें और एक अवेयरनेस के साथ चीज़ों को डील करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समंदर के रंग होते हैं यानी कि सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द सन। द सन का कार्ड कहीं हैप्पीनेस, जॉय की बात करता है, सक्सेस की बात करता है, बहुत एक you know bright radiant energies की बात करता है। हम सब जानते हैं जब सुबह सन आता है अंधेरा गायब होता है और कहीं एक नए दिन की शुरुआत होती है, बहुत सारी उम्मीदें, बहुत सारी एक होप सन लेकर आता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। किसी नई चीज़ की शुरुआत किसी लेवल पे किसी तरीके से या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, किसी आउटकम, किसी रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, तो 100% आपको पॉजिटिव यानी कि बहुत अच्छा एक रिजल्ट आउटकम मिलता हुआ दिख रहा है। और जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है कहीं एक हैप्पीनेस, जॉय रहती हुई दिख रही है, क्योंकि सन नॉलेज को भी रिप्रेजेंट करते हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप कोई नॉलेज गेन कर रहे हैं, कोई स्किल अपडेट कर रहे हैं, नहीं तो फिर से मैं कहूँगी कि बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर फियर था, इनसिक्योरिटी थी, कंफ्यूजन थी, तो वो भी क्लियर होते हुए दिख रही है। तो देखिए Tarot के हिसाब से ये वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड अगर मैं नटशेल में यानी कि एक शब्द में आपको बताऊं तो चेंज की बात करता है, इनफैक्ट पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है, क्योंकि यहाँ पे ये कार्ड अपराइट है।
और कहीं देखिए ये चेंजेस सबके लिए डिफ़र करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है, यानी कि सिंपली आप ट्रैवल कर रहे हैं। कुछ के लिए चेंज ऑफ रेजिडेंस हो सकता है, यानी कि आप घर चेंज कर रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई आपका फ्रेंड, कोई आपका you know loved one घर चेंज कर रहे हैं, आप उनको हेल्प कर रहे हैं। तो कहीं बहुत एक मूवमेंट सी रहती हुई दिख रही है। कभी कभी होता है ना विद इन द सिटी भी हम बहुत ज़्यादा सड़कों पर चल रहे होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह। तो इस तरीके की एनर्जीज भी कुछ लोगों के लिए रह सकती हैं, यानी कि विद इन द सिटी या तो आप बहुत मूव कर रहे हैं या फिर आप out of the city travel कर रहे हैं, आपकी मूवमेंट रह रही है। और मैंने आपको बताया change of place, change of residence रह सकती है। कुछ के लिए चेंज ऑफ एटीट्यूड भी रह सकता है, चेंज ऑफ माइंडसेट भी रह सकता है, लेकिन फिजिकल लेवल पे ये चेंजेस ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए इस वीक आप कुछ चीज़ों को लेकर या किसी खास चीज़ को लेकर थोड़े से इम्पल्सिव होते हुए दिख रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी करते हुए दिख रहे हैं। और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि देखिए अगर इमीडिएट एक्शन लेने की ज़रूरत है तो ज़रूर लें, लेकिन बिल्कुल भी इम्पल्सिव ना हो, क्योंकि कहते हैं ना जल्दी का काम शैतान का काम, और जल्दबाजी में किए गए काम most of the times you know ठीक नहीं होते हैं, क्योंकि हम अच्छे से सोच नहीं पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं। इस चीज़ का ख्याल रखें, क्योंकि अगर आपने बिना सोचे समझे इम्पल्सिव होके कुछ चीज़ें करी तो फिर आपको एक रेस्टलेसनेस, एक एंग्जाइटी रहेगी। और अदरवाइज़ ये बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है तो अच्छा रहेगा ये वीक। फिर से कहूँगी इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप इम्पल्सिव ना हों। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए इनोसेंस का कार्ड है। देखिए इनोसेंस का कार्ड कहीं ट्रस्ट की बात करता है, फेथ की बात करता है, सिंप्लिसिटी की बात करता है। और मेरा ये मानना है कि ज़िंदगी बड़ी ही आसान है, बड़ी ही सिंपल है, इसको हम कॉम्प्लिकेट करते हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो भी काम हम कर रहे होते हैं ना, हमें पता होता है डीपर लेवल के लिए कि ये ठीक नहीं है और हमें नहीं करना चाहिए, हम फिर भी करते रहते हैं, हम फिर भी you know चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं जिसमें हमें दिख रहा होता है कि हमें परेशानी हो सकती है। तो यहाँ पर देखिए नटशेल में इस कार्ड की गाइडेंस आपके लिए यही है, keep things very very simple. और जिस भी गॉड को मानते हैं, यूनिवर्स को मानते हैं, उन पे ट्रस्ट करें, फेथ करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ सोर्ड्स। देखिए नाम भी सोर्ड्स है और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं इसमें इमेज भी सोर्ड यानी कि तलवार की बनी हुई है। और हम सब जानते हैं तलवार कहीं चैलेंजेस को रिप्रेजेंट करती है। पुराने ज़माने में लड़ाई के लिए यूज़ होती थी, खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज़ होती थी, कहीं साथ ही साथ सोर्ड सच की लड़ाई के लिए भी यूज़ होती थी। और अदरवाइज़ भी देखिए तलवार जैसी जो भी नुकीली चीज़ें होती हैं वो हर्ट ही करती हैं। और इसके हिसाब से देखें तो ये वीक छोटे मोटे इश्यूज़, छोटे मोटे मसले, छोटे मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं। लेकिन अगर आप इस तलवार को, इस सोर्ड को और गौर से देखें तो इसके ऊपर क्राउन है यानी कि मुकुट है। तो देखिए साथ ही साथ ये कार्ड कहीं विक्ट्री और सक्सेस को भी रिप्रेजेंट करता है, पावर, पोजीशन, अथॉरिटी को भी रिप्रेजेंट करता है। तो देखिए इन्हीं सब चीज़ों को कंबाइन करें इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में ज़रूर चैलेंजेस रह सकते हैं, लेकिन अगर आपने एक फाइटिंग स्पिरिट रखी, आप इमोशनल नहीं हुए, आप सेंटिमेंटल नहीं हुए, आपने बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील किया, आपने एक डिटैच्ड अटैचमेंट रखी और आपने कन्फ्यूजन को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया, अगेन कहूँगी एक फाइटिंग स्पिरिट रखी, डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी, डेफिनेटली आपको विक्ट्री मिलेगी। लेकिन थोड़ा सा भी अगर आप इमोशनल हो गए, सेंटिमेंटल हो गए, आपने क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील नहीं किया, आपने लॉजिकली चीज़ों को नहीं डील किया, तो फिर आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है। और हम सब जानते हैं देखिए मून रात को आता है और रात को अंधेरा होता है, कहीं हमें अनजान जगह पे रात को जाना हो तो हम थोड़ा सा घबराते हैं, थोड़ा सा हमें डर लगता है। वहीं दिन में अगर किसी अनजान जगह पे जाना हो तो हमें कॉन्फिडेंस रहता है, क्योंकि दिन में बहुत एक क्लैरिटी होती है, हर चीज़ हमें क्रिस्टल क्लियर दिख रही होती है। लेकिन रात को कहीं लाइट होने के बावजूद भी वो क्लैरिटी नहीं होती है। तो यहाँ पर देखिए द मून का कार्ड पर्सनल फ्रंट के लिए कहता है कि हो सकता है कुछ चीज़ों को आप क्लियरली देख नहीं पा रहे हैं, जिसकी वजह से या फिर अदरवाइज फियर है, इनसिक्योरिटी है, कंफ्यूजन है। और देखिए मैंने हमेशा अपने वीडियोस में कहा है ये जो माइंड होता है ना ये बहुत फर्टाइल सॉइल है नेगेटिव थॉट्स के लिए। एक नेगेटिव थॉट आया और ये नेगेटिविटी मल्टीप्लाई होनी शुरू हो जाती है। पॉजिटिव थॉट तो ऐड भी नहीं होता है और नेगेटिव थॉट्स मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाते हैं और इतनी तेज़ी से बढ़ते हैं कि हम इस नेगेटिव एनर्जी में गुम होकर रह जाते हैं और हमें एहसास ही नहीं होता कि इसकी शुरुआत एक नेगेटिव थॉट से थी। अगर उस टाइम पे ये नेगेटिव थॉट हमने रोक लिया होता, इसको पॉजिटिवली डील कर लिया होता, तो फिर ये नेगेटिविटी में हम गुम नहीं होते, हम परेशान नहीं होते। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हो सकता है चीज़ें क्लियर नहीं हैं और आप क्लियरली नहीं चीज़ों को देख पा रहे हैं, एक कन्फ्यूजन है और इसकी वजह से फियर इनसिक्योरिटी है। और अगर आपने कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ इसको चेक करके करेक्ट नहीं किया तो फिर आप बहुत परेशान होंगे। अब इसके लिए देखिए आपने अपने थॉट्स की चेकिंग करनी है या फिर मैं कहूँगी अपने थॉट्स के लिए अवेयरनेस रखनी है। जैसे ही एक नेगेटिव थॉट आता है आपने तुरंत बोलना है रिकॉल कैंसिल डिलीट। क्या होता है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन के हिसाब से जो भी हमारे थॉट्स होते हैं वो यूनिवर्स तक पहुंचते हैं और वो मैनिफेस्ट होते हैं। अभी मतलब एकदम से नहीं होते हैं, but you know with due course of time वो ऐड होते रहते हैं और फिर वो मैनिफेस्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसलिए आपको बोला रिकॉल कैंसिल डिलीट, क्योंकि जैसे ही नेगेटिव थॉट आएगा वो यूनिवर्स के पास जाए इससे पहले ही आप उसको रिकॉल कर लेंगे, वापस बुला लेंगे, आप कैंसिल करके डिलीट कर देंगे, मतलब अपने सिस्टम से बाहर निकाल देंगे, तो वो मैनिफेस्ट नहीं होगा और एक क्लैरिटी रहेगी, नेगेटिविटी मल्टीप्लाई नहीं होगी और इस वीक में आप चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे, इस वीक को आप बेहतर कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें, क्योंकि थोड़ा सा भी आपने इस कन्फ्यूजन, फियर, इनसिक्योरिटी को अपने ऊपर हावी होने दिया तो फिर स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कीपिंग स्टिल का कार्ड है और इसके हिसाब से जितना आप पीस ऑफ माइंड को मेंटेन करने पे फोकस करते हैं, जितना आप एक डिटैच्ड अटैचमेंट रखते हैं, उतना ही चीज़ों को बेहतर करेंगे। और देखिए हमने देखा भी कि पर्सनल फ्रंट में ऐसे सिचुएशंस, ऐसे सर्कमस्टांसेस रह सकते हैं जो कि आपको थोड़ा सा अपसेट करें, थोड़ा सा परेशान करें। ऐसे में फिर से देखिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करें, नेगेटिव थॉट को आप तुरंत रिकॉल, कैंसिल, डिलीट करें, पॉजिटिव थॉट के साथ रिप्लेस करें और फिर से कहूँगी पीस ऑफ माइंड मेंटेन करने पे फोकस करें, डिटैच्ड अटैचमेंट रखें, क्योंकि I understand हम लोग ह्यूमन बीइंग्स हैं, हम बिल्कुल डिटैच तो हो नहीं सकते हैं, लेकिन जब हम डिटैच्ड अटैचमेंट रखते हैं हम पॉजिटिवली चीज़ों को डील कर पाते हैं। तो इन चीज़ों का ख्याल इस वीक आपने ज़रूर रखना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Leo आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपको एक अप्रिसिएशन मिल सकती है, पीछे जो भी एफर्ट्स आपने किए उसके लिए एक रिकग्निशन मिल सकती है, या फिर आप लाइमलाइट में रह सकते हैं, यानी कि जो भी लोग आपके वर्क फ्रंट में आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, वो आपको फॉलो करना चाह रहे हैं या फिर आपको फॉलो कर रहे हैं, या फिर आप किसी चीज़ को लीड कर रहे हैं, या बहुत एक लीडरशिप क्वालिटीज़ या एटीट्यूड आप मेंटेन कर रहे हैं, और कहीं देखिए जो लोग सोशल मीडिया से कनेक्टेड हैं उनके सोशल मीडिया में फॉलोअर्स बढ़ सकते हैं, सब्सक्राइबर्स बढ़ सकते हैं। आपके जो भी फॉलोअर्स सब्सक्राइबर्स हैं उनसे आपको एक अटेंशन मिलता हुआ दिख रहा है, अप्रिसिएशन रिकग्निशन मिलता हुआ दिख रहा है। और कहीं ये कार्ड सक्सेस विक्ट्री की भी बात करता है। तो पीछे किसी भी चीज़ पे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, इस वीक उसके आउटकम, उसके रिजल्ट का अगर आप वेट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट या तो मिल रहा है या फिर आपको ऐसे लग सकता है यस अब you know वो पॉजिटिव आउटकम, वो पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल जाएगा। तो नटशेल में देखिए बहुत ब्यूटीफुल आपके प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। लेकिन जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि जब हमें इतना अप्रिसिएशन रिकग्निशन मिलता है, और देखिए ये सबके लिए डिफरेंट लेवल्स पे रहेगा, किसी भी फॉर्म में जब हमें अगेन मैं कहूँगी अप्रिसिएशन रिकग्निशन मिलता है तो थोड़ा सा एक घमंड आ जाता है, थोड़ा सा एक you know arrogance आ जाती है, थोड़ा सा हम ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं और कहते हैं over confidence leads to destruction. तो इस चीज़ का ख्याल आप इस वीक ज़रूर रखें, अदरवाइज़ काफ़ी अच्छा आपका प्रोफेशनल फ्रंट रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए जजमेंट रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है थोड़ा सा स्टक आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, ये स्टक एनर्जीज, ये अटका हुआ वाली एनर्जी सब वर्गोस के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेंगी। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, पर्सनल फ्रंट के किसी एरिया में एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा उस सिचुएशन में स्टक, अटका हुआ महसूस कर रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ आपको कोई डिसीजन लेना है, चॉइस लेनी है, आप नहीं ले पा रहे हैं, आप टू माइंड्स में हैं। और कहीं देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए फिर से मैं कहूँगी एक फ्रेश बिगनिंग या फ्रेशनेस या फ्रेश तरीके से चीज़ों को करने की बात करता है जो कि आप नहीं कर पा रहे हैं, जिससे रिलेटेड चैलेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए सबके लिए डिफरेंट चैलेंजेस रहेंगे, डिफरेंट इश्यूज रहेंगे, लेकिन जजमेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप हो सकता है ओवर क्रिटिकल, ओवर जजमेंटल हो रहे हैं। कितनी बारी हम लोगों को लेकर होते हैं एंड कितनी बारी हम खुद को ही लेकर होते हैं। मैंने ऐसे नहीं करना, बहुत एनालिसिस करते हैं, मैंने वैसे नहीं करना, और जब हम इतना एनालिसिस करते हैं ना तो फिर हम खुद ही अपने आप को मिसगाइड करते हैं या फिर हम अपने गोल से डीविएट होते हैं और हम हमें इस चीज़ का एहसास नहीं होता, हम बहुत परेशान होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी, अगर आप किसी भी चीज़ के लिए including your own self critical judgmental होता हुआ पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें और डिसीजन चॉइस अगर आपको लेनी है तो इसमें भी डिले ना करें। आप बहुत ज़्यादा You know logically चीज़ों को ना सोचें, या फिर से कहूँगी मैं बहुत ज़्यादा क्रिटिकल एनालिटिकल ना हो, और जो भी चीज़ आपको ठीक लगती है अपने हार्ट और माइंड में बैलेंस रखते हुए उसी से रिलेटेड आप डिसीजन चॉइस ले लें। एंड ट्रस्ट मी, ये बहुत सारे इश्यूज, बहुत सारे मसले पर्सनल फ्रंट में जो भी इस वीक रह सकते हैं उसको सॉल्व कर देगी। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कॉन्टम्पलेशन का कार्ड है। तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है कि इम्पल्सिव होके कोई भी काम ना करें, जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें, थोड़ा सा सोचें, थोड़ा सा समझें। और इनफैक्ट मैं कहूँगी इस वीक आप बहुत ज़्यादा चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व ना करें और बहुत एक एक्टिव एनर्जीज़ में ना रहें, थोड़ा सा एक पैसिव एनर्जीज़ में रहें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of green yellow, green yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है जस्टिस। अब देखिए जस्टिस के कार्ड को लिटरली देखें तो न्याय की बात करता है, जस्टिस की बात करता है, फेयर एनर्जीज की बात करता है, और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए होता हुआ दिख रहा है। अब देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि सब कुछ बहुत बढ़िया होगा, सब कुछ ग्रेट होगा। इसका मतलब सिर्फ ये है कि पीछे जितना एफर्ट आपने किया या फिर इस वीक जितना एफर्ट आप करेंगे उतना ही, और एग्जैक्टली इनफैक्ट मैं कहूँगी उसी हिसाब से उतना ही आपको आउटकम रिजल्ट मिलेगा। और अगर आपने एफर्ट नहीं किया, अगर आपने कोशिश नहीं करी, तो आपको वो रिजल्ट, वो आउटकम नहीं मिलेगा। क्योंकि फिर से कहूँगी इस वीक जस्टिस का कार्ड न्याय होने की बात करता है और पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आप एफर्ट कर रहे थे, आप बिल्कुल अपनी तरफ से ठीक थे, और कहीं होता है ना आप अपने लिए स्टैंड ले रहे थे या लिटरली कुछ के लिए हो सकता है कोई लीगल केस चल रहा था, तो इस वीक आपको एक पॉजिटिव उसका आउटकम, पॉजिटिव एक रिजल्ट मिलता हुआ दिख रहा है। अब देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सबके लिए लीगल कोई केस चल रहा होगा, ये पॉसिबल नहीं है। जिनके लिए भी कोर्ट केस, लीगल केस अगर रह रहा था तो इस वीक आपके हक में चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। और अगर कोई भी लीगल केस, कोर्ट केस नहीं चल रहा था, आप सिंपली अपने लिए स्टैंड ले रहे थे, आप सच के लिए आवाज़ उठा रहे थे या फिर आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, तो उस केस में भी आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट मिलता हुआ दिख रहा है। और ये कार्ड कहीं डिसीजन चॉइस भी लेने की बात करता है। हो सकता है कि ऐसे सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हों जहाँ पे आपको डिसीजन चॉइस लेनी है और आप कहीं बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, यानी कि हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए, एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस को देखते हुए ही डिसीजन चॉइस लेना चाह रहे हैं। और देखिए यही सही तरीका भी होता है, तो मैं आपको यही कहूँगी कि आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ से रिलेटेड एक नई बिगनिंग या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। अब देखिए कुछ के लिए लिटरली नई बिगनिंग हो सकती है, कुछ के लिए नए अंदाज से कुछ करना हो सकता है, नया एटीट्यूड हो सकता है। और फिर से कहूँगी कोई भी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से नई बिगनिंग या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है और उसी से ही रिलेटेड एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लो रहता हुआ दिख रहा है, इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं, या फिर you know एक बिगनिंग करने के लिए जो एक इनिशियल डिफ़िकल्टीज या फिर इनिशियल चैलेंजेस रहते हैं वो रहते हुए दिख रहे हैं और कहीं आप बहुत एंथुजियास्टिकली उनको डील नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि पर्सनल फ्रंट में आपकी कोई ग्रोथ ही नहीं हो रही है, आपकी कोई प्रोग्रेस ही नहीं हो रही है, आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं नहीं बढ़ पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ का जवाब आपको ना में मिल रहा है और ओवरऑल के लिए देखिए डीमोटिवेटेड महसूस करते हुए दिख रहे हैं, कहीं वो मोटिवेशन नहीं रहती हुई दिख रही है, एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग रह रहा है। और अगर आप भी ऐसी ही एनर्जीज पाएँ तो इस वीक ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसा करें जिससे कि एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट आपका बरकरार रहे, अपने गोल अपने मकसद के लिए आप मोटिवेटेड रहें। क्योंकि देखिए जब ये तीनों ही चीज़ें नहीं होती हैं, हम जितना भी एफर्ट करें हम अपने गोल मकसद को नहीं पा पाते हैं। क्योंकि देखिए हंड्रेड परसेंट हम एफर्ट कर ही नहीं पाएंगे। ये तीनों चीज़ें एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन होना बहुत ज़रूरी है किसी भी चीज़ को पाने के लिए। एक पैशनेट एनर्जीज होना बहुत ज़रूरी है। और देखिए एक और चीज़ बहुत ज़रूरी होती है अपनी स्किल्स को अपडेट करना, उसी चीज़ से रिलेटेड और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन और ज़्यादा नॉलेज गेन करना। और इन्हीं चीज़ों का अगर आप ख्याल रखते हैं इस वीक को आप बेहतर कर पाएंगे। और अगर नहीं रखा तो फिर आप थोड़ा सा फिर से कहूँगी डीमोटिवेटेड रह सकते हैं, एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग रह सकता है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है ओवर एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं। और देखिए दोनों ही सिनेरियो में थोड़ा सा चीज़ों को चेक करके करेक्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि ना तो ओवर एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट अच्छा है और ना ही अंडर एंथुजियाज्म यानी कि लो एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट ठीक है। मॉडरेट लेवल पे चीज़ें हों, बैलेंस तरीके से चीज़ें हों, वही आइडियल सिचुएशन होती है। और इसी को ही मेंटेन करने की आप पर्सनल फ्रंट में स्पेसिफिकली ज़रूर कोशिश करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बाइटिंग थ्रू का कार्ड है। और ये कार्ड कहता है कि कोई भी डिसीजन चॉइस अगर आपको लेनी पड़ती है इस वीक, आप उसको डिले ना करें, आप उसको पोस्टपोन ना करें, बहुत लॉजिकली डिटैच्ड अटैचमेंट के साथ उस चीज़ को आप डील करें और वो डिसीजन वो चॉइस लें। Astrology से आप लोगों के लिए चिरियन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है व्हील ऑफ फॉर्चून रिवर्स। और देखिए ये कार्ड अगर हम इन जनरल देखें तो चेंजेस की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है, बहुत तेज़ी से चीज़ों के आगे बढ़ने की बात करता है। क्योंकि इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है तो कहीं इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर ट्रैवल से रिलेटेड, मूवमेंट से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज हैं, या फिर इसकी वजह से कहीं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ें अप एंड डाउन हो रही हैं, एक स्टेबिलिटी नहीं है, एक जिसे बोलते हैं कंसिस्टेंसी नहीं है। तो फिर से कहूँगी अप एंड डाउन होती हुई चीज़ें दिख रही हैं, इन एंड आउट किसी चीज़ में आप होते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी हम उसको बहुत एक्टिवली परस्यू कर रहे हैं, कभी हम विड्रॉ कर रहे हैं, कभी हमें लग रहा है कि ये चीज़ हो जाएगी, कभी हमें लग रहा है कि ये चीज़ नहीं होगी, तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और हो सकता है कि कुछ स्कॉर्पियोज बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक जल्दबाजी कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत स्पीड से चीज़ों को करना चाह रहे हैं लेकिन उतनी स्पीड आप नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। तो देखिए नटशेल में मूवमेंट, स्पीड, आगे बढ़ने से रिलेटेड, ग्रोथ, प्रोग्रेस से रिलेटेड स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज कुछ स्कॉर्पियोज को लग सकता है कि भाई किस्मत ना उतना साथ नहीं दे रही है, लक उतना फेवर नहीं कर रहा है। और यहाँ पर देखिए हम सिर्फ और सिर्फ इस वीक के लिए देख रहे हैं, तो इस चीज़ को सुनकर आप परेशान ना हों, क्योंकि अदरवाइज भी wheel of fortune is a very very positive card. क्योंकि ये रिवर्स है तो इन्हीं एनर्जीज में छोटे-मोटे इश्यूज रह रहे हैं, लेकिन कुछ भी नेगेटिव होता हुआ नहीं दिख रहा है, कुछ भी ख़राब होता हुआ नहीं दिख रहा है। और ये लाइफ है, कभी-कभी बहुत तेज़ी से हम अपने गोल मकसद को पा लेते हैं, कभी-कभी थोड़े से you know उतार चढ़ाव होते हैं, यानी कि अप एंड डाउन होते हैं। तो इस वीक थोड़ा सा चीज़ें अप एंड डाउन रहती हुई दिख रही हैं। अगेन कुछ भी नेगेटिव नहीं रहता हुआ दिख रहा है। और ये Weekly रीडिंग है, नया वीक तो नई एनर्जीज लेकर आएगा। तो इस वीक थोड़ा सा पेशेंस रखें, थोड़ा सा आप जल्दबाजी ना करें और थोड़ा सा आप बहुत you know speed से भी चीज़ों को ना करने की कोशिश करें, एक बैलेंस ज़रूर मेंटेन करें। एंड फिर से एक चीज़ आपको बता दूं, मुझे लग रहा है कि मैं भूल गई, मूवमेंट, ट्रैवल एंड एक शिफ्ट आने से रिलेटेड इश्यूज मसले रह सकते हैं। किसी चीज़ को लेकर एक चेंजेस आने से रिलेटेड भी छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ कप्स का कार्ड है। और देखिए इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं, जो फिगर हैं वो जो एट कप्स हैं उनको छोड़कर आगे बढ़ रही हैं। और ये कार्ड भी कहीं इसी चीज़ की बात करता है कि किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि इमोशनल लेवल पे, मेंटल लेवल पे आप किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं, स्पेशली you know अगर कोई चीज़ आपके माइंड में अटकी हुई थी, आप नहीं उससे आगे बढ़ पा रहे थे, ये सिर्फ और सिर्फ मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया है। सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस रहेंगे और कुछ के लिए हो सकता है किसी जगह को छोड़कर आप आगे बढ़ रहे हैं, इन द प्रोसेस थोड़ा सा इमोशनली लो फील कर रहे हैं या फिर थोड़ा सा ज़्यादा आप इमोशनल हो रहे हैं। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स, कहीं चेंजेस की बात करते हैं, इनफैक्ट चेंजेस नहीं मैं कहूँगी, मूवमेंट की बात करते हैं, आगे बढ़ने की बात करते हैं, ग्रोथ प्रोग्रेस की बात करते हैं। और प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा कि कहीं एक बम्पी सी आपकी राइड हो रही है, यानी कि उतार चढ़ाव रह रहा है। और पर्सनल फ्रंट में तो देखिए आप छोड़कर आगे बढ़ ही रहे हैं, कुछ ही के लिए, कुछ के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कोई कनेक्शन हो सकता है। और देखिए ये सिर्फ और सिर्फ Weekly रीडिंग है, तो मैं बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आपका ब्रेकअप हो रहा है, मैं बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि आपने रिलेशनशिप को छोड़ दिया। इस वीक हो सकता है कि आप उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, आप थोड़ा सा रिलेशनशिप को let go करना चाह रहे हैं, किसी थॉट को let go करना चाह रहे हैं। देखिए ये भी एनर्जीज कुछ के लिए रह सकती हैं। किसी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था आपने, बहुत ज़्यादा आप क्लिंग कर रहे थे, उसको आप let go कर रहे हैं। तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड इस वीक स्पेशली पर्सनल फ्रंट में एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। ओवरऑल या फिर इन जनरल की एनर्जी से देखें तो अप्रोच का कार्ड है। देखिए अप्रोच का कार्ड किसी चीज़ के आने की बात करता है, ये कार्ड अराइवल की भी बात करता है। और हमने देखा पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को छोड़ रहे हैं तो कहीं पहुंच भी रहे हैं, और जहां पे भी आप पहुंच रहे हैं वहां पे बहुत एक हैप्पीनेस जॉय रहती हुई दिख रही है। अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं, इस कार्ड में एक स्टेयर्स हैं और रास्ता है और बहुत ही एक ब्यूटीफुल समा भी है। तो कहीं देखिए आप हो सकता है किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं, कुछ के लिए बहुत ही टेम्परेरी हो सकता है, कुछ के लिए परमानेंट हो सकता है, कुछ के लिए कुछ टाइम के लिए हो सकता है, लेकिन जहाँ पर आप जा रहे हैं वहाँ एक ब्यूटीफुल एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। तो यहाँ पे ये कार्ड आपको यही कह रहा है कि आप जो भी नई बिगनिंग हो रही है या फिर जिस भी जगह पे जा रहे हैं, जितना उसके लिए पॉजिटिव रहेंगे, वेलकमिंग रहेंगे, उतना इस वीक की एनर्जीज को आप बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ कप्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर, किसी खास इंसान को लेकर या फिर ओवरऑल ही सिचुएशन, लोगों को लेकर आप काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल हो रहे हैं। हो सकता है इन द प्रोसेस आप बहुत प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक होकर चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं, या फिर you know basic एक प्रैक्टिकलिटी भी आप नहीं रख पा रहे हैं, बेसिक एक रियलिस्टिक होकर भी आप चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं।
आपकी काफ़ी मूड स्विंग्स हो रहे हैं, आप बहुत क्लिंगी, बहुत अटैच किसी खास चीज़ के साथ या फिर ओवरऑल ही हो रहे हैं। और देखिए जब भी भी हम हार्ट और माइंड का बैलेंस नहीं रख पाते हैं, हम परेशान होते हैं, हम राइट डिसीजंस, राइट चॉइसेस नहीं ले पाते हैं, जो भी राइट एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड होते हैं उस सिचुएशन में हम उनको भी ले, नहीं ले पाते हैं। तो देखिए इस वीक आपने बहुत बहुत ख्याल रखना है कि आप थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को डील करें, थोड़ा सा रियलिस्टिक प्रैक्टिकल होके चीज़ों को डील करें, नहीं तो इस वीक हो सकता है आपको इतना एहसास ना हो, लेकिन आगे चलकर आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए क्वींस का कार्ड है और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक ओवरऑल ही पर्सनल या फिर प्रोफेशनल किसी भी फ्रंट में कोई फीमेल है जिनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, ज़्यादा बातचीत हो रही है, या फिर कोई इंसान भी हो सकते हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज़ हैं, जिनके साथ अगेन मैं कहूँगी आपकी ज़्यादा बातचीत, ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है। प्रोफेशनल फ्रंट में हो सकता है कि कोई फीमेल ज़्यादा एक्सप्रेसिव हो रही हैं, अपनी कोई परेशानी आपसे ज़्यादा शेयर कर रही हैं, या फिर अगर आपके लिए बहुत लविंग केयरिंग है तो अपना लव केयर एक्सप्रेस कर रही हैं। और पर्सनल फ्रंट में कहीं देखिए एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट में बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है। कुछ सेजिटेरियस के लिए हो सकता है कि ओवर एंथुजियास्टिक, ओवर एक्साइटेड किसी चीज़ के लिए हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट काफ़ी लो रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए सेजिटेरियस आपके लिए भी एनर्जीज रह सकती हैं, या फिर कोई फीमेल आपके पर्सनल फ्रंट में है, आपके क्लोज सर्कल में है, उनकी ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं। तो देखिए जो भी सिनेरियो रहे बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि आप इन्हीं एनर्जीज में एक बैलेंस लेकर आएँ और जो भी आप अचीव करना चाहते हैं उसके लिए जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं वो आप लें। कहीं you know अपने एंथुजियाज्म, अपने एक्साइटमेंट, अपनी मोटिवेशन को आप लो ना रहने दें और बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली आप चीज़ों को डील करें। लेकिन अगर आप ओवर करेजियसली, ओवर बोल्ड तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं तो उसको भी चेक करके करेक्ट करें। और अगर आपका you know enthusiasm, excitement low रह रहा है या फिर बहुत बोल्डली चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है, आप नहीं कर पा रहे हैं, तो इसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। तो देखिए कुछ भी ख़राब ऐसा सच नहीं होता हुआ दिख रहा है, बट एनर्जी लेवल्स में कहीं एक बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है, इस चीज़ को चेक करके ज़रूर करेक्ट करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए द क्लिंगिंग का कार्ड है। तो देखिए मैंने आपको अभी कहा ही था, आप थोड़े से ज़्यादा क्लिंगी, थोड़े से ज़्यादा अटैच किसी खास इंसान या फिर लोग हो सकते हैं या कोई खास सिचुएशन या फिर सिचुएशंस हो सकती हैं उनके लिए हो रहे हैं। और यहाँ पे गाइडेंस के लिए द क्लिंगिंग का कार्ड आपको बहुत क्लियर मैसेज दे रहा है कि आपने एक डिटैच्ड अटैचमेंट रखनी है, किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा नहीं परस्यू करना है। यहाँ पर मैं आपको ये नहीं कह रही कि आप अपने एक्शन इनिशिएटिव्स ना लें, डेफिनेटली हमें एक्शन लेना है, इनिशिएटिव लेना है, लेकिन आउटकम के साथ बहुत ज़्यादा हमने अटैच नहीं होना है, थोड़ा सा सरेंडर मोड में रहना है।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है और इस कार्ड के हिसाब से all shades of blue green इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक मनी, पैसा, टैंजिबल मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। और वहीं देखिए साथ ही साथ ये मनी का कार्ड है तो कहीं फाइनेंसेस, मनी, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों पे हो सकता है कि आपका बहुत फोकस भी रहे। तो सबसे पहली एडवाइस इस कार्ड की तरफ से आप लोगों के लिए यही होगी कि पैसे को थोड़ा सा संभाल के खर्च करें, क्योंकि देखिए ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है और इस कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो हाथ उल्टा है, यानी कि पैसा नीचे गिर रहा है। अब मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि लिटरली आपके पैसे नीचे गिर रहे हैं, कुछ के लिए ये भी एक पॉसिबिलिटी रह सकती है। ओवरऑल के लिए देखिए सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगे, लेकिन एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताऊँ तो हो सकता है इस वीक you know आपका खर्चा ज़्यादा हो रहा है, या फिर कुछ के लिए हो सकता है आपको कोई मैनिपुलेट करके आपसे पैसे ले रहा है। तो जो भी दो सिचुएशंस मेरे माइंड में आई मैंने आपको बताया, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस रह सकती हैं जिसमें पैसा आपके हाथ से जा रहा है। और ये कार्ड कहीं न्यू बिगनिंग्स की भी बात करता है, अगेन इस वीक रिवर्स है तो हो सकता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से प्रोफेशनल फ्रंट में नई बिगनिंग से रिलेटेड भी कुछ इश्यूज रह रहे हैं। अब देखिए फिर से मैं कहूँगी सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, यानी कि ये नई बिगनिंग जो आप करना चाह रहे हैं कुछ के लिए बहुत ही छोटे मोटे लेवल पे हो सकती है, कुछ के लिए बड़े लेवल पे हो सकती है। उससे रिलेटेड अगेन टीदिंग इश्यूज, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स रह सकती हैं, एक इनिशियल डिफ़िकल्टीज रह सकती हैं नए सिरे से चीज़ों को करने के लिए। तो इस वीक थोड़ा सा इत्मीनान रखें, पेशेंस रखें, because Ace of Pentacles is not a negative card, बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है, रिवर्स है तो अच्छी चीज़ें होंगी, लेकिन initial issues, initial you know एक छोटी मोटी परेशानियां रह सकती हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं एस्केपिज्म की बात करता है, यानी कि चोरी छुपे किसी चीज़ से बचना, किसी चीज़ से बचाना, किसी चीज़ को इग्नोर करना, किसी चीज़ को अवॉइड करना, अपफ्रंट होके चीज़ों को ना डील करना, इन सभी बातों को ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है और कुछ ऐसा ही आपके लिए पर्सनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई सिचुएशन है या कोई प्रॉब्लम है, आप उससे एस्केप कर रहे हैं, आप उसको अवॉइड कर रहे हैं, आप उसको इग्नोर कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है किसी चीज़ से आप छुपते छुपाते भागना चाहते हैं, फेस नहीं करना चाहते हैं। और ओवरऑल ही देखिए, अगर कोई इशू या फिर कोई भी चैलेंज है तो अपफ्रंट होके इस वीक आप नहीं डील करना चाह रहे हैं। और देखिए ये कार्ड कहीं चीटिंग को भी रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पर मैं आपको कहूँगी कि ब्लाइंड ट्रस्ट, ब्लाइंड फेथ आप किसी पे भी इस वीक ना करें, क्योंकि हो सकता है कि कोई इंसान जिनको आप बहुत ट्रस्ट कर रहे हैं या फिर अदरवाइज भी ट्रस्ट नहीं भी कर रहे हैं, नॉर्मल इंसान भी है, आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, आपके साथ डिप्लोमेटिकली डील कर रहे हैं या फिर किसी लेवल पे आपके साथ चीटिंग कर रहे हैं। अब देखिए ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है, पूरी इंटायर आपकी लाइफ की रीडिंग मैं नहीं कर रही हूँ। तो इस वीक सिर्फ आपने कॉशियस रहना है, थोड़ा सा अलर्ट रहना है, थोड़ा सा चौकन्ना रहना है, ब्लाइंड ट्रस्ट नहीं करना है। कोई भी आप नया काम कर रहे हैं, नए बंदे से डीलिंग कर रहे हैं, तो you know again मैं कहूँगी कि सोच समझ के करें और एकदम से किसी पे ट्रस्ट ना करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए the attraction of opposites का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि हो सकता है किसी चीज़ को लेकर बहुत एक डिज़ायर, बहुत एक you know चाहत आप महसूस कर रहे हैं और बहुत आपको टेम्पटेशन हो रही है। तो मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी आप चाहते हैं उसके लिए जो एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं आप ज़रूर लें, लेकिन बहुत टेम्पटेशंस या फिर एक greed, greed is a very very negative word, लेकिन जैसे होता है ना कभी-कभी हम सेटिस्फाइड ही नहीं होते हैं, हमें लगता है और चाहिए, हमें और चाहिए। यहाँ पे कोई भी चीज़ हो सकती है। एट टाइम्स किसी इंसान से लव हो सकता है, प्यार हो सकता है, जिसकी चाहत हमें बहुत ज़्यादा रह सकती है, जिसकी एक ग्रीड हमें हो सकती है, कभी-कभी मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें हो सकती हैं। तो देखिए जब बहुत ज़्यादा किसी चीज़ की डिज़ायर होती है, चाहत होती है, तो हमें परेशान ही करती है। मैं ये नहीं कह रही कि आप डिज़ायर ना रखें, आप चाहत ना रखें, रखें, लेकिन उसको इतना ज़्यादा बड़ा ना कर दें कि वो इतनी ज़्यादा आपके ऊपर हावी हो जाए कि आप बाकी लाइफ के एरियाज़ पे ना फोकस कर पाएँ, आप you know एक बैलेंस ना मेंटेन कर पाएँ। तो इस चीज़ का ख्याल आप ओवरऑल ही इस वीक ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड Tarot में स्पीड की बात करता है, बहुत तेज़ी से, बहुत एक अगेन मैं कहूँगी स्पीड से अपने गोल, अपने मकसद की तरफ आगे बढ़ने की बात करता है। कोई भी अड़चन, कोई भी ऑब्स्टिकल, कोई भी कंफ्यूजन अगर रास्ते में आए तो उसको हटाने की बात करता है, बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है, सडन चेंजेस की बात करता है, ट्रैवल की बात करता है। क्योंकि इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है तो यही सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं।
एग्जाम्पल के तौर पे कुछ के लिए हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, आपके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी सिचुएशन में आप बहुत स्टक महसूस कर रहे हैं, बहुत जल्दी जल्दी, बहुत you know एक इम्पल्सिव तरीके से आप उसमें से बाहर निकलना चाह रहे हैं, नहीं निकल पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है अपने गोल, अपने मकसद के लिए आप बहुत स्पीड से एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, उसकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं। सिचुएशन सर्कमस्टेंसेज ऐसे हैं, नहीं उतनी स्पीड मेंटेन कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कुछ चेंजेस आप चाह रहे हैं, वो चेंजेस नहीं आ रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है सडन चेंजेस हो रहे हैं, उनके साथ आप कोप अप नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज इस वीक रह सकते हैं। I think मैंने मेंशन किया ट्रैवल प्लान्स भी कुछ के थोड़े डिले हो सकते हैं या फिर पोस्टपोन हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेम्परेंस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में एक बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं। हो सकता है पीछे कोई चीज़ आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे थे, ज़रूरत से कम कर रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई बहुत हो गया, थोड़ा सा बैलेंस लाने की ज़रूरत है और कहीं इस वीक पीस मेंटेन करने पे आपका ज़्यादा फोकस रह रहा है। कभी-कभी होता है ना किसी के साथ कोई आर्ग्यूमेंट हुआ या फिर कोई भी इस तरीके की चीज़ें हुई, हम इतना ज़्यादा अपने आप को उसमें इन्वॉल्व कर लेते हैं कि इन द प्रोसेस हमारा पीस ऑफ माइंड खो जाता है। तो इस वीक आप इन सब चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व नहीं करना चाह रहे हैं। फिर से कहूँगी, आपका बहुत एक फोकस रह सकता है कि भाई सुकून रहना चाहिए, पीस ऑफ माइंड रहनी चाहिए। कुछ के लिए ये भी हो सकता है आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं अपने डिज़ायर्ड गोल को अचीव करने के लिए। अब ये जनरल रीडिंग है तो ये डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन करना सबके लिए डिफर करेगा। कभी-कभी होता है ना कि हम इस इंसान से भी एडवाइस ले रहे हैं, उस इंसान से भी एडवाइस ले रहे हैं, उनकी एडवाइस को कंबाइन करके अपने तरीके से चीज़ों को कर रहे हैं। अगेन देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल है। किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की दो तीन या फिर डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को कंबाइन करके, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ आप ट्राई कर रहे हैं, आप कोशिश कर रहे हैं जो आप चाहते हैं उसको अचीव करने के लिए। तो ओवरऑल पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है और प्रोफेशनल फ्रंट में भी कुछ इशू, कुछ मसला नहीं है। बस अगर आप you know अपनी स्पीड में एक बैलेंस रखें, ना तो आप ओवर तेज़ी से कोई काम करें, ना ही आप you know over slow होके कोई काम करें, तो फिर आप इस वीक की एनर्जी स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बेटर कर पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए बिफोर कंप्लीशन का कार्ड है। तो देखिए, जब कोई चीज़ कंप्लीट होने वाली होती है ना, उससे पहले हम थोड़े से कॉशियस हो जाते हैं या फिर थोड़े से अटेंटिव भी हो जाते हैं और हमें लगता है कि बस अब ये ठीक-ठाक तरीके से कंप्लीट हो जाए। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज इस कार्ड की भी हैं। ये कार्ड आपको एडवाइस कर रहा है कि थोड़ा सा कॉशियस रहें, किसी भी चीज़ को फॉर ग्रांटेड ना लें, किसी भी चीज़ को लेके केयर फ्री ना हो या फिर मैं कहूँगी केयरलेस ना हो। फिर से कहूँगी थोड़ा कॉशियस होके, थोड़ा कॉन्शियस होके, थोड़ा अलर्ट अवेयर होके चीज़ों को करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप एक थकावट महसूस कर सकते हैं। होता है ना कभी-कभी किसी चीज़ के लिए हम बहुत एफर्ट करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं और हमें उस तरीके से उस डायरेक्शन में प्रोग्रेस नहीं दिख रही होती है, या फिर हम उसको अचीव नहीं कर पाते हैं और हम बड़े मायूस हो जाते हैं। मन ही मन हमें ऐसा थॉट आता है कि बस अब थक गए, अब और हिम्मत नहीं है, अब और स्टैमिना नहीं है इस चीज़ को कंटिन्यू करने के लिए। तो कहीं एक गिविंग अप वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और जब भी, भी नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, आप अपनी मंजिल मकसद के बहुत करीब हैं, बस एक फाइनल एफर्ट आपने करना है, एक फाइनल कोशिश आपने करनी है, आप अपने डिज़ायर्ड गोल को डेफिनेटली अचीव कर लेंगे। तो अभी वक्त नहीं है कि आप गिव अप करें, अभी वक्त नहीं है कि आप थक के हार मान लें, एक फाइनल एफर्ट ज़रूर करें एंड डेफिनेटली आप अपने गोल मकसद को अचीव कर लेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। पेंटिकल्स कहीं Tarot में मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस वीक इन्हीं चीज़ों पे फोकस रहता हुआ दिख रहा है, या फिर इन्हीं चीज़ों की तरफ से किसी ना किसी लेवल पे किसी ना किसी तरीके से गेन होता हुआ दिख रहा है, फ़ायदा होता हुआ दिख रहा है। क्योंकि एक किंग का कार्ड है, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई मेल फिगर या फिर जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं उनकी तरफ से एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज हैं। और देखिए ये सपोर्ट, ये कोऑपरेशन, मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से ही रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि इसी किस्म के इंसान के साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस, बातचीत हो रही है। ओवरऑल देखिए कंफर्ट रहता हुआ दिख रहा है, एक लग्जरी रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि लैंड प्रॉपर्टी पे you know एक फोकस है। स्पेसिफिकली अगर आप कोई लैंड खरीदना चाह रहे हैं, कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे हैं, तो उससे रिलेटेड ज़्यादा डिस्कशंस इस वीक रह सकती हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई परचेज अगर आप बहुत टाइम से करना चाह रहे थे या फिर अदरवाइज़ भी आप कर रहे हैं या फिर उससे रिलेटेड एक सोच रह रही है, उसी से रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, तो कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी मनी, पैसे से रिलेटेड चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। होता है ना कि हम बहुत शॉपिंग कर लेते हैं या हम ज़्यादा पैसा खर्चा कर लेते हैं या फिर हमारे को कोई गेन होता है, तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। All in all personal front से रिलेटेड अच्छा जाता हुआ दिख रहा है ये week, specially with regards to money, पैसा, मटेरियलिस्टिक चीज़ें, एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी भी रहती हुई दिख रही है।
एंड प्रोफेशनल फ्रंट के लिए मैंने आपको बताया ही कि आप गिव अप ना करें और अगर ऐसी एनर्जीज़ में रहेंगे तो फिर इस वीक को आप बेटर करेंगे प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए the Joyce का कार्ड है। तो देखिए प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट में जो भी हो रहा हो, ओवरऑल एक हैप्पीनेस जॉय इस वीक रहती हुई दिख रही है। और गाइडेंस के हिसाब से इस कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है हर पल कैसे अपने आप को खुश रख सकते हैं, कैसे अपने आप को you know happy रख सकते हैं, इसके ऊपर फोकस करें। एंड यकीन मानिए ये चीज़ मैंने ट्राई करी है। जब हम कॉन्शियसली एक अवेयरनेस के साथ अपने आप को प्रॉमिस करते हैं, हम सोचते हैं कि बस अब जो मर्ज़ी हो जाए ना, हमने खुश रहना है, हमने बियॉन्ड द पॉइंट परेशान नहीं होना, और हर पल हर मोमेंट कैसे खुश रहें इस पर फोकस करना है, तो हम you know जो छोटी मोटी चीज़ें हमें इरिटेट करती हैं, फ्रस्ट्रेट करती हैं, उनको ओवरकम कर पाते हैं या फिर उनको पावरलेस कर देते हैं। और जो अगेन मैं कहूँगी ये छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, ये बियॉन्ड द पॉइंट हमें परेशान नहीं कर पाती हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।